हेलो दोस्तों, राधे राधे। और ये देखिए सर्दियों में कितनी सुंदर सुंदर भाजियाँ आ रही हैं मार्केट में। और मेथी की भाजी को आप चाहें तो इस मौसम में सुखा के भी रख सकते हैं। ये बाद में काम आती है। आप फर धनिया भी सुखा के रख सकते हैं। ये बाद में भी बहुत काम आता है। और ये हमने मेथी साफ़ करके रख ली है सुबह के लिए। तो सुबह टिफ़िन में देखते हैं। सुबह के टिफ़िन की तैयारी रात में ही करनी रहती है। और ये देखिए कितनी अच्छी और साफ़ सब्ज़ियाँ इस समय मार्केट में हैं। और सबसे ज़्यादा इस सीज़न में जो मिलती है वो मूली और मटर। तो मूली की हम बड़ी बनाएँगे जब थोड़ी अच्छी कड़क धूप निकलेगी। तो आप देखिएगा कि मूली की बड़ी बहुत टेस्टी बनती है। और आज हम बना रहे हैं मटर के पराठे। बहुत ही ईजी तरीके से, ना मिक्सी में चलाना रहेगा, ना पीसना रहेगा और हमारे मटर के पराठे बन के तैयार हो जाएँगे। ये देखिए, मस्त भरी हुई मटर आई हुई है मार्केट में, जबकि पानी गिर चुका है, बारिश हो गई है, फिर भी मटर अंदर से एकदम दानेदार है। तो आप भी सर्दियों की सब्जियों का आनंद लीजिए और नई नई डिश बनाइए। तो हम बनाएँगे आज मटर के पराठे और फिर मेथी का मेथी मटर मलाई उसके बाद बनाएँगे। तो आज बनाते हैं मटर के पराठे। उसके लिए हमने बहुत सारी मटर को छील लिया है और आप चाहें तो थोड़ी थोड़ी मेथी रोज़ किसी सब्ज़ी में भी डाल सकते हैं। जैसे आप जीरा डालते हैं ना, तब आप थोड़ी सी सब्ज़ी भी डाल सकते हैं मेथी की। उसका भी छौंक लगाना अच्छा रहता है और इसकी मुठिया बना के भी रख सकते हैं। तो आप उसमें को पुलाव में या सब्ज़ी में किसी में भी काम में ले सकते हैं। तो ये हमने हमारी मटर छील ली और इसका निमोना भी बनता है, जो सर्दी में बहुत टेस्टी लगता है। गरम गरम निमोने के साथ गरम गरम चावल, जो बिहार में बहुत बनाया जाता है, लेकिन डिश कोई सी भी हो, टेस्टी लगती है तो कहीं भी बना सकते हैं। तो ये देखिए हमारी मटर छिल चुकी है और ये जो सूखी मिर्ची हमारी इकट्ठी हो जाती हैं, इन सबको आप चाहे तो जार में डाल के चटनी बना सकते हैं, पीस सकते हैं। और ये लहसुन की कली और अदरक का एक या दो टुकड़ा। आप चाहें तो इसे किसी कढ़ाई में भी उबाल सकते हैं, पर कढ़ाई में ये उतने अच्छे से नहीं उबलती है, इसलिए हम इसको कुकर में उबालेंगे। ये देखिए, आप चाहें तो किसी छोटी कढ़ाई में भी उबाल सकते हैं या बर्तन में, लेकिन कुकर में सीटी बजाने से ये अच्छे से मैश हो जाती है और जब हम पराठे बनाते हैं तो उसमें दिक्कत नहीं होती। या तो फिर आप मिक्सी में पीसिए, लेकिन अगर हम मिक्सी में नहीं पीसना चाहते हैं तो इस तरह थोड़ा सा पानी डालेंगे, हल्का सा, एक बार इसको धो देंगे और उसके बाद फिर हम इसमें ढक्कन लगा के इसकी एक या दो सीटी बजा देंगे।
और उसके बाद थोड़ा सा तेल लेंगे, एक चम्मच, हल्का सा जीरा डालेंगे। चाहें तो आप मेथी के पत्ते भी डाल सकते हैं इसमें, उसका स्वाद भी बहुत अच्छा आता है। लेकिन अभी फ़िलहाल बहुत मेथी बन रही है घर में तो बच्चे मेथी ज़्यादा पसंद नहीं कर रहे हैं। उसके बाद हरी मिर्ची और लहसुन का पेस्ट। और ये देखिए हमारी उबली हुई मटर जो कुकर में हमने उबाल दी थी, उसको हमने इसमें डाल दिया है। और ये देखिए उसको चलाने से करछी और ये पूरी तरीके से मैश हो चुकी है। उसके बाद लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और गरम मसाला और इन सबको मिक्स करके अच्छे से चला देंगे। देखिए बिना मिक्सी चलाए हमारे मटर के पराठे का पेस्ट तैयार हो गया। इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। देखिए थोड़ी देर में आप देखेंगे कि इसका देखिए कलर चेंज हो गया और ऊपर से हरा धनिया और ये रखे रखे अपने आप सूख जाएगा। ये देखिए कितना सूख चुका है ये। जो मटर थोड़ी देर पहले इतनी गीली थी वो अपने आप सूख के जाएगी। अब इसका जो आटा तैयार करेंगे उसमें डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन हाथ से क्रश करके और नमक स्वाद अनुसार और थोड़ा सा मोमन जिससे कि पराठे जो हमारे वो खस्ता बने। आप चाहें तो तेल भी डाल सकते हैं या घी भी डाल सकते हैं, पर नमकीन चीज़ में मैं तेल डालना ही पसंद करती हूँ। और जब बाटी वगैरह बनाना रहता है तो घी डालते हैं। इस सीज़न में बाटी और भरता का भी बड़ा टेस्ट रहता है। ये देखिए हमारा पेस्ट सूख चुका है और ये हमारा आटा भी भून के तैयार हो गया है। पहली रोटी हमारी गाय की बनेगी। और इस सीज़न में गाजर बहुत अच्छी चल रही हैं तो हम उनको भी सलाद के लिए काट लेते हैं। और इस सीज़न में गाजर का हलवा भी बहुत अच्छा बनता है। देखिए इतनी गाजर से हम गाजर और खीरे का सलाद तैयार करेंगे पराठों के साथ और टमाटर की चटनी। ये देखिए हमारी गाय की रोटी बन चुकी है। अब हम बनाएँगे पराठे। ये छोटी सी हमारी गाय की रोटी, ये हमारे पराठे देखिए इस तरह से पराठे को लोई बनाना है, फिर उसमें डो भर के और अच्छे से उसको प्रेस करके इसका पराठा बेलना है। ये देखिए पराठे हमारे बहुत अंदर तक फुल भरे हुए हैं, इसलिए पेस्ट जो है वो बाहर आ रहा है। ये देखिए ये हमारे खस्ता एकदम क्रिस्पी पराठे सिक चुके हैं।
तो आप भी आइए और गर्मा गर्म सर्दियों के देखिए कितने क्रिस्पी हैं, अलग ही इसकी एक एक परत दिख रही है। टेस्ट कीजिए। राधे राधे।